पिक पॉस सीजन 13 की कंटेस्टेंट रश्मी दिसाईं किस तरह से सोशल मीडिया पर बस क्रियेट कर रही हैं आप सब जानते हैं भई सिधार्थ शुकला ने रश्मी के साथ परसनल बाते कहना क्या शुरू कर दिया रश्मी दिसाई की परसनल लाइफ फिलाल सोशल मीडिया पर कापी ज्यादा पबलिक हो गई है इन सब के बीच में इस खास रिपोर्ट में शादी बच्चे को खो देना तलाक और सलमान खा संग स्पेशल पॉर्ट रश्मी दिसाई से जुड़े इन किस्तों पर हम आपसे चर्चा करेंगे रश्मी और नंदिश संधू की कुपचुप शादी और तलाक सुर्खियों में हमेशा रहा दोनों ने उतरन के सेट पर अपनी लब स्टोरी की शुरुवात की मगर इन दोन इनकी शादी तूट गई विश्ता तूटने के बार कई तरह की खबरे आई बताया गया कि इन दोनों ने अपना बच्चा खो दिया इसकी वजह से इनकी जिंदगी में उतार चड़ावा गए इनकी केमिस्ट्री खराब हो गई नच बलिये खत्म होने के कुछ महीनों बाद इनका रिश्ता और भी ज्यादा बिगड़ा और अंत में इन दोनों ने हमीशा के लिए अलग हो जाने का फैसला कर लिया रश्मी ने तलाक की वज़ा नंदिश के फ्लॉटी नेचर को बताया नंदिश ने बार बार रश्मी के सेंसिटिव बिहेवियर को लेकर सवार उठा रश्मी देसाई की जिन्दगी में अरहान खान आते हैं और अरहान खान जब रश्मी को बिक बॉस के घर में प्रपोस करते हैं जब इनका रिश्ता पूरी तरह से आगे पड़ जाता है तब बॉलिवुच के दबंग सल्मान खान सामने आते हैं और रश्मी देसाई को बता इन जारेक भी कि यह जो तुम फैसला ले रही हूं यह फैसला जरा गलत है बता दे आपको रश्मी देशाई को लेकर सल्मान खान के मन में इतना सौप्ट कॉर्णर जो है सल्मान खान के दिल में इतना सौफ्ट कॉर्णर जो है यह सवाल सोशल मीडिया पर उचने लगा कि बंक्टू में काम कर चुकी है रश्मी सल्मान खान के साथ पहले कई बार स्क्रीन शेयर कर चुकी है रियालिटी शोज में सल्मान के साथ धुंके लगा चुकी है तो सल्मान रश्मी को शोज से पहले से जानते हैं और वो बिल्कुल नहीं चाहते कि रश्मी देशाई कोई ही गलत पैसला अपनी लव लाइफ को ले कर उठाएं नेक्स्ट नाइन न्यूस से मीघा की रिपोर्ट